नमस्कार, आप देख रहे हैं आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ। दोस्तों, nagpur के एक कंपनी जिसका नाम है एसएमएस कंपनी, जो रेलवे ट्रैक, रेलवे मार्ग का जो कार्य होता है उससे जुड़े कामों में ये कंपनी ठेका लेती है। और ऐसा ही एक ठेका वर्धा नांदेड़ यवतमाल रेल मार्ग का कार्य शुरू है और जिसमें nagpur की एसएमएस कंपनी ने एक कार्य लिया और जिस कार्य में ये था कि ट्रैक के आसपास या ट्रैक पे मिट्टी मुरुम का भरण करना था और जिसे भरने का काम इसे एसएमएस कंपनी को मिला। यवतमाल जिले के दिग्रस तहसील में एक मस्जिद है जिसे जुम्मा मस्जिद कहते हैं, जो बड़ी मस्जिद है और बड़ी फेमस मस्जिद है और जिसे लोग जामा मस्जिद भी कहते हैं। इस मस्जिद के पास में अपना आधिकारिक ज़मीन काफ़ी बड़े पैमाने पे है और एसएमएस कंपनी ने इस जुम्मा मस्जिद के यानी कि जामा मस्जिद के जो ट्रस्टी हैं उनके साथ में एक एग्रीमेंट किया, एक करारनामा किया और जिस करारनामा में कहा गया कि जो आधिकारिक ज़मीन मस्जिद की है उस मस्जिद से ये खनन करेंगे, यानी कि मिट्टी लेंगे और रेलवे का जो कार्य शुरू है, ट्रैक का काम शुरू है, उस पर ये उस मिट्टी को रखेंगे। मस्जिद ने ईमानदारी पूर्वक अपना एग्रीमेंट किया, सब कुछ किया, लेकिन एसएमएस कंपनी अपनी ईमानदारी दिखा नहीं पाई, क्योंकि ये कंपनी वहाँ से मिट्टी लेने के लिए तहसीलदार का कोई ऑनलाइन या ऑफलाइन किसी प्रकार की कोई परमिशन लिए बिना पाँच एकड़ ज़मीन में इसने खनन कर दिया, यानी कि वहाँ से इसने मिट्टी सप्लाई कर दिया, मुरुम सप्लाई कर दिया। जानकारी मिलते ही हमने वहाँ के तहसीलदार का से जिससे बात की, जिसका नाम है प्रवीण धानोरकर जी, उनसे बातचीत होने के बाद में एक पत्र हमारे हाथ में आया, जिस पत्र में तहसीलदार साहब का लिखा हुआ है कि हमने एसएमएस कंपनी को किसी भी तरह का ना ऑनलाइन ना ऑफलाइन किसी भी तरह के कोई रॉयल्टी नहीं दिया है, यानी कि एसएमएस कंपनी ने यहाँ बिना रॉयल्टी के पाँच एकड़ ज़मीन में करोड़ों की रॉयल्टी हेराफेरी कर यहाँ पे मिट्टी यानी कि मुरुम सप्लाई किया है। दोस्तों, ये मुरुम और गौण खनिज सप्लाई का मामला है। आए दिन सुनने में आता है अवैध खनन मामले में कुछ न कुछ कार्रवाइयाँ होती हैं, यानी कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो महाराष्ट्र के राजस्व विभाग का काफ़ी बड़े पैमाने पर नुकसान करते हैं और जिसका एक जीता जागता उदाहरण हमारे पास है एसएमएस कंपनी nagpur की। सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि आखिर इतने बड़े पैमाने पे अवैध खनन करने की हिम्मत एसएमएस कंपनी जैसे लोगों को कैसे प्राप्त होती है? आखिर इनके पीछे किनका हाथ होता है कि जो इस प्रकार से राजस्व के को करोड़ों का चूना लगाते हैं, अवैध धंधे करते हैं और लोगों के सामने अपनी अच्छी प्रतिमा होने की विशेष रूप से ये दिखाते हैं कि हम अच्छे लोग हैं और ईमानदारी से काम करते हैं, लेकिन असलियत एसएमएस कंपनी nagpur की आपके सामने हम लेकर आए हैं। आखिर बिना रॉयल्टी बिना परमिशन के इतने बड़े मात्रा पे भ्रष्टाचार दिग्रस तहसील में किसके आधार पे, किस आधार पे एसएमएस कंपनी ने किया है, ये सारी जानकारी आने वाले अगले एपिसोड में हम लेकर आएंगे। अगले एपिसोड में हम आपको ये भी बताएंगे कि आखिर मस्जिद ट्रस्टी के साथ एसएमएस कंपनी की क्या करारनामा हुआ था और एसएमएस कंपनी ने क्या कारनामे किए हैं, इसकी जानकारी लेकर हम अगले एपिसोड में आप तक आएंगे। और इसके साथ अन्य अहम जानकारियाँ जो हमारे पास जल्द पहुंचने वाली है उसके जानकारी पर लेकर आएंगे। राजस्व का इतना बड़ा नुकसान यानी कि देश के, इस महाराष्ट्र प्रदेश के हर एक व्यक्ति का नुकसान माना जाता है।